शंख चक्र गदाधारी श्री Mathuradheesh प्रभु करुणग्राम नदी कूलात् स्वयं प्रादुर्बभूव यः। पद्मनाभ मनः कामं पुरयिता तनुरूपधृत् पातु नो संख्यान जीवान केवलं कृपया तया। तव कर कमल वरे नखम अद्भुत शृंगम दलित हिरण्यकशिपु तनुभृंगम केशवधृत नरहरि रूप जय जगदीश हरे। जय जय श्री नरसिंह हरि, जय जगदीश भक्त भय मोचन खंब फारी प्रगटे करुणा करी। समस्त पुष्टि सृष्टि को भक्त वत्सल भक्त भय हर्ता श्री नरसिंह प्रभु के प्रागट्य उत्सव श्री नरसिंह चतुर्दशी की बधाई। श्री नरसिंह प्रभु का नाम आते ही भगवान की भक्त वत्सलता कृपालुता का स्मरण हो जाता है कि प्रभु इतने दयालु हैं, भक्त प्रहलाद के लिए एक नया अवतार ही धारण कर लेते हैं। प्रभु का यह स्वरूप भक्ति मार्गानुसार प्रकट हुआ है। श्री आचार्य चरण तत्वार्थ दीप निबंध सर्वनिर्णय प्रकरण में आज्ञा करते हैं। दो सौ अट्ठाईसवीं कारिका के प्रकाश में एनम उद्धरिष्यामि तदा मृदादहि प्रादुर्भूतो भक्ति मार्गानुसारेण। इसी कारिका की टीका आवरण भंग में श्री पुरुषोत्तम जी आज्ञा करते हैं, तथा च यथा प्रहलादाद्यार्थम स्तंभादिभयः प्रादुर्भाव। जिस प्रकार पुष्टि पुरुषोत्तम प्रभु पुष्टि मार्ग में भक्त के लिए किसी स्वरूप में प्रकट होकर प्रत्येक भक्त के घर पधार कर विराज कर सेवा स्वीकार करके उनका उद्धार करते हैं, उसी प्रकार श्री नरसिंह प्रभु का यह भक्तोद्धार स्वरूप है। भक्त प्रहलाद की भक्ति से प्रसन्न होकर प्रभु स्तंभ से प्रकट हो जाते हैं। उनका आना केवल भक्त प्रहलाद के लिए ही है। इसी प्रकार जैसे पुष्टि भक्तों के लिए हमारे प्रभु पुष्टि पुरुषोत्तम हमारे घर में हमारे सेवार्थ पधारते हैं। भगवान श्री नरसिंह जी की लीला श्रीमद् भागवत के सप्तम स्कंद में विस्तार से की गई है। सप्तम स्कंद में ऊती लीला है। श्रीमद् आचार्य चरण तत्वार्थ दीप निबंध में भागवतार्थ प्रकरण में सप्तम स्कंद का विवरण करते हुए आज्ञा करते हैं, पुष्टि दोष निवृत्त्यर्थम ऊती लीला निरूप्यते।
पुष्टि अर्थात प्रभु की कृपा में विषमता जैसे दोष की निवृत्ति के लिए ऊती लीला का निरूपण है। इसका आशय यह है कि भगवान कृपा करते समय विषमता नहीं रखते, अपितु सभी पर कृपा करते हैं, चाहे वह देवता हो या दैत्य हो या कोई और हो। दैत्य कुल में प्रकट हुए भक्त प्रहलाद पर श्री नरसिंह जी ने ऐसी अनुपम कृपा बरसाई है कि जिसका अक्षरशः वर्णन अशक्य है। भक्त प्रहलाद तो ऐसे भक्त हैं जिनके श्रीमुख से नवधा भक्ति प्रकट हुई है। श्रवणम कीर्तनम विष्णुः स्मरणम पाद सेवनम अर्चनम वंदनम दास्यम सख्यम आत्मनिवेदनम। भगवत विमुख अपने पिता हिरण्यकश्यप को निडरता से भक्ति का उपदेश देने वाले प्रहलाद ने बहुत कष्ट सहे, परंतु प्रभु को कभी परिश्रम नहीं दिया कि प्रभु आप मेरी रक्षा करो। ऐसी दृढ़ भक्ति है भक्तराज प्रहलाद की। लेकिन एक दिन जब उनके पिता ने स्वयं उनको पूछा कि हे मंदभाग्य, तू अगर कहता है कि तेरा जगदीश्वर भगवान सर्वत्र है तो इस खंभ में क्यों नहीं दिखता? क्वासौ यदि स सर्वत्र कस्मात् स्तंभे न दृश्यते। भक्त के वचन का पालन करने के लिए नरहरि उसी समय खंभ से प्रकट हो गए, क्योंकि उन्हें भक्त के वचन को सत्य करना था। वे सर्वत्र हैं तो इस खंभ में भी हैं। इस प्रसंग को परमानंद दास जी ने इस प्रकार गाया है। अपनो जन प्रहलाद उबार्यो, परमानंद दास को ठाकुर भक्त वचन प्रतिपार्यो। प्रभु ने अति क्रोध पूर्वक भक्त द्रोही हिरण्यकश्यप का नख द्वारा वध कर दिया। हिरण्यकश्यप के वध पश्चात भी नरसिंह प्रभु का क्रोध शांत न हुआ। देवताओं ने प्रभु का क्रोध शांत करने के लिए अनेक प्रकार की स्तुति की। साक्षात लक्ष्मी जी को भी क्रोध शांत करने के लिए भेजा। साक्षात श्री प्रेषिता दैवे ही दृष्ट्वा तन महद अद्भुतम। परंतु लक्ष्मी जी से भी भगवान का क्रोध शांत न हुआ। अंत में जब श्री प्रहलाद जी ने स्तुति की तो प्रभु का क्रोध शांत हो गया। श्री नरसिंह प्रभु प्रहलाद से इतने प्रसन्न हुए कि उन्हें अपनी गोद में बिठाकर चाटने लगे। भक्त के अंग के आस्वादन से प्रभु का क्रोध शांत हो गया। श्री वल्लभ पुरुषोत्तम नाम सहस्त्रम सप्तम स्कंद में इस लीला के विषय में यह आज्ञा करते हैं, भक्तांग लेहनोद्धुत क्रोध पुंज प्रशांत थी। कैसी कृपा है प्रहलाद जी पर कि प्रभु की गोद में विराज कर वे प्रभु के अधरामृत का आनंद अपने रोम रोम में ले रहे हैं। इस पुष्टि लीला का स्मरण करके पुष्टि भक्तों के रोम रोमांचित हो जाते हैं। जब प्रभु से इतना प्रेम स्नेह मिल जाए तो और क्या इच्छा रह जाती है प्रभु से और कुछ पाने की। स्वयं प्रभु ने प्रहलाद जी को कहा है कि कुछ वरदान मांगो, तो प्रहलाद जी ने यह कहकर मना कर दिया कि हे प्रभु, मैं आपका दास हूं, कोई व्यापारी नहीं जो भक्ति के बदले कुछ और ले लूं। ऐसी निष्काम भक्ति प्रहलाद जी की है। मैं प्रभु से यही विनती करता हूं, जैसी निष्काम भक्ति प्रहलाद जी की है, ऐसी निष्काम भक्ति सभी वैष्णव जन को सिद्ध हो। हम भी प्रभु से कभी कुछ न मांगे, अगर मांगे तो केवल उनका तत्सुख, उनकी सेवा। आज वर्तमान में हम कोरोना काल में लॉकडाउन के तृतीय चरण में चल रहे हैं। सबके मन में कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो भय है ही, परंतु जब हम श्री नरसिंह प्रभु का उत्सव मना रहे हों तो भयभीत होने की क्या जरूरत है, क्योंकि श्री नरसिंह प्रभु के नाम मात्र से ही बड़े बड़े भय भी भयभीत होकर भाग जाते हैं। अतः हम निर्भय होकर श्री नरसिंह चतुर्दशी का आनंद अपने अपने घरों में प्रभु सन्मुख लें और निष्काम पुष्टि भक्ति को प्राप्त करें। पुनः आप सबको कृपा सिंधु भक्त वत्सल श्री नरसिंह जी के प्रागट्य उत्सव की अनेक अनेक बधाई। ओम नमो भगवते नरसिंहाय। नमस्ते जस्तेजसे। श्री कृष्णार्पणमस्तु।
द्रुत।